जी हाँ नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का आरेस नियूस के एक और नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखरकार जो आज भारतिया महिला टीम और आउस्ट्रेलिया महिला टीम के बीच में तीन मैचों की टीटउन्टी सीरीज का पहला टीटउन्टी मुकाबला खेला गया उसी रोमांचक मुकाबले की पूरी डीटेल जानकारी के बारे में तो आप सब इस खबर को जानने के लिए बिलकुल बने रहीएगा अंत तक इस वीडियो में और वहीं दोस्तों यहाँ पर ह प्रीच मैदान पर ऑस्टेलाई गेंदवाज ने किया कुछ ऐसा कि देखकर छूट गई हर किसी की हसी आप भी वीडियो देखकर हो जाओगे खुछ वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो यह होगी कल फ्रेंट के सामने ही दोनी ने दीपक चाहर क जकडा सीएसके खेलाडियों ने दीपक चाहर के साथ किया कुछ ऐसा कि वीडियो देखने के बाद आपको भी आ जाएगा मजा तो दोस्तों इस बड़ी खबर के बारे में भी जानेंगे तो आप सभी इन तीनों इंखबरों को जानने के लिए बिलकुल बने दियेगा अंत 500 लाइक्स का तो आप अब भी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा और अगर आप भी हमारे चैनल आरे इस नियूज पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दवाईएगा जिससे कि आपको किरकेट से जूड़ी तमाम जानकारिया और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे तो चलिए अब आपका जाता समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी ख़बर के बारे में दोस्तों जैसे कि आप सबी को बताए कि भारत और और ऑस्टेलिया महिला टीम इस समय तीन मैचों की टीटॉन टी आई सीरीज के लिए उपलब दै जहांपर दोस्तों भारत और ऑस्टेलिया की महिला टीम के बीच में सफलता पूर्वक पहले तो वंडे सीरीज के खेली जह दोस्तों हम आपको बताएं कि इस T20 सीरीज का पहला मुकाबला आज यानि की 8 अक्टूबर वाले दिन खेला गया जहाँ पर इस मुकाबले में भारतिया महिला टीम की बल्लेबाजों का एक अलगी रूप सभी को मैदान पर दिखाई दिया जहाँ दोस्तों हम आपको बताएं कि इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया महिला टीम की कप्तान मैग लैनिंग ने इस मुकाबले में टोच जिते हुए पहले गेंदवाजी करने का फैसला किया जहाँ पर उनका गेंदवाजी करने का फैसला भारतिया महिला टीम के सामने पूरी तरीके से अपोजिट पड़ता ह पाजी करकर जरूर टीम के स्कोर को आगे बढ़ाएंगी लेकिन दोस्तों यहां पर ऐसा हो नहीं सका दरसल दोस्तों यहां पर इस मृतिमांदना 10 गिंदों में 17 रून बनाकर आउट हुई और पहला जटका भारतिया महिला टीम को इस मृतिमांदना के रूप में लगा जहां पर आकरमक रूप में बल्ले बाजी कर रहे ही सहफाली वर्मा 14 गिंदों में 18 रून बनाकर आउट हुई और अपनी 18 रून की पारी के दोरान शहफाली वर्मा ने तीन बड़े च्छके लगाये थे हाला कि दोस्तों इस मृतिमांदना और शहफाली वर्मा के विकेट के गि पाई जहाँ पर हर्मन प्रीत कौर ने पांच गिंदों में मातर 12 रून की ही पारी खेली और इस दोरान उन्होंने तीन चौके लगाये थे और उनको लपी डबलू आउट सोफिया ने किया जहाँ पर छटे ओवर की पांच वी गिंद पर हर्मन प्रीत कौर का विकेट गिर और ऐसे में भारत आमहीला टीम के तीन बड़े एक विकिट पच्पन लन के नुक्सान पर ही गिर चूके उड़े तो यहां पर यह बड़े पारी तिलवाई जेमिमा रोडरी समन है जहां दोस्तों इस मकाबले में जेमिमा ने तापर तोड़ बल्ले बाजी करते होे 36 तालीस रन बनाए वो भी नावाद रहते हुए और अपने इस पारी के दोरान उन्होंने साथ चौके जड़े तो वहीं दोस्तों यहाँ पर यहस्तिका भाटिया ने 15 गिंदों में 15 रन की पारी खेली और अपने इस पारी में उन्होंने दो चौके लगाये थे हलाकि उनको ज काफी थी जिसे बारिश होने लगी जिसके छलते हैं मुकाबले को शाल नाई कि असे मैच को कोई भी नतीजा नहीं निकला और एक तरीखे़से इस मुकाबले आप अपनी कीमती रहा है और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए बागे बड़ते हम बात करते हैं अगली ख़बर के बारे में जो अगली बड़ी ख़बर निकल कर आ रही है वो यह है दोस्तों जिसके आप सभी को पताई कि आ इस बार बुमे इंडियंस का प्रदेशन उतने तो कुछ खास रहाने इस आईपेल के सत्र में और यहां पर बुमे इंडियंस च्छे मैचों में जीत हासिल करकर 12 आंकों के साथ पंजाब किंग्स और कॉलकता नाइट एडर्स की टीम से पीछ है हाला कि अगर आज का आज आज आप सभी को बुमे इंडियंस की सबसे खतरनाक प्लेंग 11 टीम मैदान पर उतरती हो दिखाई देगी जहां पर खुद रोहित शर्मा ने सामने आकर प्रेस कॉन्फरेंस में यह बयान दिया था कि संडाइजर सहदराबाद की टीम को बुरी तरीके से हराने के दिखाई देगी जियां दोस्तों आईए चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आखिरकार बुमे इंडियंस के कप्तान रोहित शर्माज कौन सी प्लेंग 11 टीम उतारेंगे मैदान पर दोस्तों उन्होंने जो अगें दवाच रखे हैं अपनी प्लेंग 11 में उसमें शामिल है कर प्लेंट के लिए कौलिफाई करेंगी आफिन नहीं आप अपनी कीमती रहा है और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर वैता हिएगा तो ही चलिए अब आके बड़तों बात करते हैं अगली खबर के बारे में जो दोस्तों अगली बड़ी खबर न कर प्लेंट के लिए कौलिफाई करना है तो उनको सट्राइजर्स हेदरवाद के खिलाफ होने वाली इस मुकाबले में दमदार प्रदर्शन करकर दिखाना होगा और दमदार प्रदर्शन से हैदराबाद की टीम को बहुत जल्दी हराना होगा जिसकी चलते हैं आप बुमी इंडियन्स की टीम आइपल 2021 की प्लियाउप्स की रेस में जरूर बनी रहे सकती है बाकी दोस्ते हैं आप पाचवी टीम पंजाब किंग्स की टीम है और वहीं चटी टीम है पुमी इंडियन्स की टीम है राजस्तान रोयल्स और अगली खबर के बारे में जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है इस ओवर में साथ विकेट पर 141 रन का स्कोर खड़ा गिया था जहां पर जवाब में बैंगलॉर की टीम 6 विकेट पर 137 रन ही बना पाई और 4 रन से हैधराबाद की टीम ने बैंगलॉर के खिलाफ रोमांचक जीत हासिल कर लिए पर हमें उमीद है कि आपको दिखाएगी जानकारी पसंद आई होगी वीडियो चलागा तो वीडियो को लाइक करना साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे की जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए बिलती रहे तो मिले पर देटिट रह सकें